हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं प्रमोद राव और आप देख रहे हैं bahujan live। सम्मानित साथियों, इस देश के बहुजनों को न तो धन रखने का अधिकार था, न तो शिक्षा लेने का अधिकार था, न ही इस देश में ढंग से सांस लेने का अधिकार था। हम खुली हवा में सांस भी नहीं ले सकते थे, क्योंकि इस देश के मनुवादियों को हम बहुजनों से बहुत ही ज़्यादा नफरत थी, बहुत ही ज़्यादा छुआछूत और भेदभाव फैला हुआ था। यह भेदभाव किसी और ने नहीं फैलाया था, यह भेदभाव इस देश के मनुवादियों ने मनुस्मृति नामक घटिया कानून से फैलाया था। और आज इस देश के बहुजन, आज इस देश के मूल निवासी, आज इस देश के सभी पचासी परसेंट के लोग अगर गर्व से अपने अधिकार को प्राप्त कर पा रहे हैं, अगर शान से अपने अधिकार को प्राप्त कर पा रहे हैं, अच्छी शिक्षा ले पा रहे हैं या जो भी बुनियादी सुविधाएं हैं वह ले पा रहे हैं, तो यह बहुजन महापुरुष परम पूज्य बाबा साहब अंबेडकर और समस्त बहुजन महापुरुषों का देन है, किसी और का देन नहीं है। दोस्तों, भारत का संविधान हमें हर प्रकार की स्वतंत्रता, आज़ादी देता है। बोलने की, पढ़ने लिखने की, मंदिर जाने की या जो भी चीज़ें हैं, अगर आज हमें मिलता है नौकरी करने की आज़ादी, तो यह भारत का संविधान देता है, मनुस्मृति नहीं देती है, ना ही कोई काल्पनिक देवी देवता देता है। यह जो भी चीज़ें हमें प्राप्त होती हैं इस भारतीय संविधान से प्राप्त होता है, किसी और चीज से नहीं होता है। तो दोस्तों, अगर आपको भारतीय संविधान चाहिए तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं भारतीय संविधान का लिंक दे चुका हूं। वहां से आप भारतीय संविधान मंगा करके आप अपने घर में अपने संविधान के माध्यम से अपने परिवार के लोगों को जागरूक कर सकते हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ ही वीडियो अच्छा लगे तो शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। सम्मानित साथियों, इस देश के बहुजनों को शिक्षा लेने का अधिकार नहीं था। हमारे मसीहा परम पूज्य बाबा साहब अंबेडकर को विद्यालय जाने से रोका गया। जिस बाबा साहब अंबेडकर को विद्यालय जाने से रोका गया, उसी परम पूज्य बाबा साहब अंबेडकर ने विश्व की बड़ी से बड़ी यूनिवर्सिटियों में जाकर के बत्तीस डिग्रियां लेकर के आए थे। आप सोचिए, आप कल्पना कीजिए कि जिस शख्स को, जिस महामानव को शिक्षा लेने से ही रोक दिया गया, वह विश्व की सबसे बड़ी से बड़ी डिग्री लेकर के आ गए। आप कल्पना कर सकते हैं उस महामानव के सोच को। आज के डेट में हमको और आपको नहीं पता है कि हम लंदन में जा कर के पढ़ाई कैसे कर सकते हैं, अमेरिका में जा कर के पढ़ाई कैसे कर सकते हैं। हमारे पास सोशल मीडिया है, हमारे पास तमाम वो संसाधन हैं जिनसे हम अच्छी अच्छी जानकारियां इकट्ठा कर सकते हैं। और हम आज के समय में भी अमेरिका और लंदन जैसी यूनिवर्सिटियों के बारे में सही जानकारी नहीं ले पाते हैं। अमेरिका लंदन तो बहुत दूर की बात है, जो हमारे देश के अच्छे अच्छे टॉप एंड टॉप कॉलेज हैं उनकी भी जानकारी हमारे पास नहीं है कि उसमें हम एडमिशन कैसे प्राप्त कर सकते हैं।
आप सोचिए कि बाबा साहब अंबेडकर जब बारहवीं पास किए थे तो उनको ये जानकारियां किसने दी थी, वह जानकारी कैसे इकट्ठा किए थे कि विश्व में भी ऐसी यूनिवर्सिटियां हैं जहां से हम अच्छी शिक्षा प्राप्त कर सकते हैं। कोलंबिया यूनिवर्सिटी, लंदन की यूनिवर्सिटी, उन यूनिवर्सिटियों के बारे में किसने बताया था उनको? लेकिन धन्य है परम पूज्य बाबा साहब अंबेडकर और उनका ग्रेट दिमाग कि उन्होंने उस जमाने में भी बिना संसाधन के अमेरिका और लंदन जैसी यूनिवर्सिटी को खोज निकाला था। सम्मानित साथियों, जिस व्यक्ति को पढ़ने से रोका गया उस महामानव ने अमेरिका और लंदन में जाकर के पढ़ाई किया। दोस्तों, जिस महामानव को पानी पीने से रोका गया उसी महामानव ने इस देश के बहुजनों को पानी पीने का अधिकार दिलवाया। दोस्तों, जिस परम पूज्य बाबा साहब अंबेडकर को पैसे की कमी के कारण, शूद्र होने के कारण रिक्शे से उतार दिया गया था, यह कहकर के बैलगाड़ी से उतारा गया था कि बाबा साहब अंबेडकर अछूत हैं, नीच हैं, वह बैलगाड़ी पे नहीं बैठ सकते। पैसे की कमी के कारण बाबा साहब अंबेडकर के चार चार पुत्र गुजर गए, उनको कफन तक नसीब नहीं हुआ। अगर बाबा साहब अंबेडकर के पास पैसे रहे होते तो अपने बच्चों को जरूर कफन देते। अगर इस धरती में किसी का पुत्र अगर बिना कफन के दफन है तो वह सिर्फ बाबा साहब अंबेडकर के पुत्र दफन है, कोई और दफन नहीं है। जिस पैसे की कमी के कारण बाबा साहब अंबेडकर की जीवन संगिनी माता रमाबाई अंबेडकर, जिनको वो अपने जान से भी ज्यादा मानते थे, उनके दवा के अभाव के कारण उनकी मृत्यु हो गई और बाबा साहब अंबेडकर उनकी दवा भी नहीं करवा पाए। तो दोस्तों, आज के समय में उसी पैसे के ऊपर परम पूज्य बाबा साहब अंबेडकर की तस्वीर छपी हुई है। ये देख सकते हैं आप लोग, मेरे हाथ में ये सिक्का पड़ा हुआ है, करीब से आप लोग देख लीजिए। यही वो सिक्का है जिस पे परम पूज्य बाबा साहब अंबेडकर की तस्वीर छपी है। ये गर्व करने का विषय है इस बहुजनों के लिए, जो भी हमारे बहुजन समाज के लोग हैं उनके लिए यह गर्व करने का विषय है कि जिस पैसे की कमी के कारण बाबा साहब अंबेडकर को ना जाने कितनी कठिनाइयों का सामना करना पड़ा था, उसी पैसे के ऊपर बाबा साहब अंबेडकर की तस्वीर है। दोस्तों, राजनैतिक रूप से आप लोग देखते होंगे कि भारत की सभी नोटों पर गांधी की तस्वीर दिखाई देती है। उसी गांधी की तस्वीर जिसने बहुजनों के खिलाफ न जाने कितने षड्यंत्र किए थे। बाबा साहब अंबेडकर गांधी को कभी भी महात्मा नहीं कहा था। बाबा साहब अंबेडकर ने ही कहा था कि मैं गांधी को महात्मा नहीं मानता, गांधी एक शातिर राजनेता हैं, मैं बाबा साहब अंबेडकर का अनुयायी हूं, इसीलिए मैं भी गांधी को महात्मा नहीं कहता हूं, मैं गांधी को सिर्फ गांधी या गांधी जी कहता हूं, क्योंकि हम बहुजनों के लिए गांधी जी ने कुछ भी नहीं किया है सिवाय गुलामी के दलदल में ढकेलने के सिवाय। क्योंकि गांधी जी जातिवाद के घोर समर्थक थे। वह नहीं चाहते थे कि देश से जातिवाद खत्म हो, वह नहीं चाहते थे कि देश से वर्ण व्यवस्था खत्म हो। और बाबा साहब अंबेडकर चाहते थे कि जातिवाद जो है, जो वर्ण व्यवस्था है, यही इस देश के मूल निवासियों के गुलामी का मुख्य कारण है। बाबा साहब अंबेडकर जातिवाद खत्म करना चाहते थे और गांधी जी जातिवाद को जिंदा रखना चाहते थे। उसके साथ साथ आप सभी लोगों को पूना पैक्ट के बारे में पता होगा कि पूना पैक्ट में किस तरीके से गांधी जी ने षड्यंत्र करके बाबा साहब अंबेडकर को रोने के लिए मजबूर कर दिया था और इस देश के बहुजनों को जो भी अधिकार मिला था गोलमेज सम्मेलन में, उन अधिकारों को गांधी जी ने छीन लिया था बाबा साहब अंबेडकर से। तो दोस्तों, मैं बाबा साहब अंबेडकर का अनुयायी हूं, मैं गांधी को किसी भी सूरत में पसंद नहीं करता। भारत सरकार गांधी जी की तस्वीर को भारत की नोटों पर छापती है तो हमारी और आपकी या सबकी मजबूरी है कि उन नोटों को हम यूज करते हैं या चलन में लाते हैं। लेकिन वही भारतीय सरकार ये नहीं चाहती है कि बाबा साहब अंबेडकर का प्रचार प्रसार हो, बाबा साहब अंबेडकर का सम्मान हो, बाबा साहब अंबेडकर को लोग जानें, इसीलिए बाबा साहब अंबेडकर के नाम का कोई भी नोट जारी नहीं करती है। दोस्तों, फिर भी इस देश के मूल निवासियों के बदौलत, इस देश के अंबेडकरवादियों के बदौलत जो भी हम और आप संघर्ष करते हैं, उसका ये परिणाम है कि दस रुपए का जो सिक्का है, इस सिक्के के ऊपर बाबा साहब अंबेडकर की फोटो दिखाई दे रही है। यह भी हमारे लिए गर्व करने का विषय है, क्योंकि हमें जो कुछ भी मिला है संघर्ष से मिला है। हम पानी भी पीते हैं तो संघर्ष करके पीते हैं, हमने शिक्षा भी लिया है तो संघर्ष करके लिया है। रहा सवाल मंदिरों की बात, तो मंदिर तो हमें कल भी कुछ नहीं दिया था और आज भी हमें कुछ नहीं देता है। बाबा साहब अंबेडकर ने कहा था कि हमें मंदिर में जाने की जरूरत नहीं है, हमें कहीं जाना है तो वह जाना है शिक्षा के मंदिर में, हमें शिक्षा ग्रहण करना है, हमें किसी उस मंदिर में नहीं जाना है जहां से अंधविश्वास और पाखंड फैलता है। तो दोस्तों, अगर आज की यह वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और कमेंट जरूर कीजिएगा, साथ ही वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार।